नमस्कार, टॉप वन हिंदुस्तान पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं जे डबल ई मेन सेशन वन की आंसर की के बारे में। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपको जेईई मेन सेशन वन की आंसर की चेक करनी है। पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाया जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि जेईई मेन की आंसर की आपको किस प्रकार से चेक करनी है। तो आपको बता दें, आंसर की चेक करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहां पर आपको सर्च करना है education India live dot in. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है education India live dot in. Google में ये सर्च करते ही दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आ जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं JEE main session one answer key 2023। इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और इस पोस्ट को आपको ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहां पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आप देख पाएंगे जे डबल ई मेन 2023 ऑफिशियल आंसर की। यहाँ पर हमने दोनों लिंक दे दिए हैं, जिसमें आप एक में एप्लीकेशन नंबर और पासवर्ड से अपनी आंसर की चेक कर सकते हैं और दूसरे में आप एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से अपनी आंसर की चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको date of birth wise check करनी है तो आप इस पर क्लिक कर देंगे। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। सबसे पहले आपको अपने एप्लीकेशन नंबर इस बॉक्स में डालने हैं। उसके बाद आप यहां पर क्लिक करेंगे और अपनी डेट ऑफ बर्थ को यहां से सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उसे आपको यहां से सेलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको जो ये सिक्योरिटी कोड नीचे इस बॉक्स में देखने को मिल रहा है इसे आपको यहां एज it is डाल देना है और साइन इन पर क्लिक करना है। साइन इन पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहां पर अगर आपको क्वेश्चन पेपर चेक करना है तो उसके लिए आप बीटेक पर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों बीटेक या बीई आपके सामने आएगा उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से ये जो क्वेश्चन पेपर यानी रिस्पॉन्स शीट है ये ओपन हो जाएगी। यहां पर आप क्वेश्चन देख पाएंगे और इसके साथ ही आपने कौन सा ऑप्शन जो है सेलेक्ट किया था वो आप देख पाएंगे। उसके अलावा दोस्तों एक बार फिर से आपको इसी पेज पर आना है और क्लिक टू व्यू और चैलेंज आंसर की पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस प्रकार से आंसर की ओपन हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं क्वेश्चन टाइप और क्वेश्चन आईडी यहाँ पर लिखी हुई है और उसी के सामने यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन लिखा हुआ है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि किस प्रकार से आंसर की और रिस्पॉन्स शीट का मिलान करेंगे तो आपको बता दें यहाँ पर आप जो है करेक्ट ऑप्शन को देखेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है रिस्पॉन्स शीट में आएंगे और आप देखेंगे कि आपने कौन सा जवाब दिया है और उस ऑप्शन की आईडी क्या है। अगर ये आईडी और ये आईडी अगर मैच कर रही है, इसका मतलब दोस्तों आपको यहाँ नंबर मिलने वाले हैं। ये थी पूरी जानकारी आपकी आंसर की चेक करने को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।